Hello students, welcome to class. इस सेशन में हम बात करते हैं माहिल नेरोडे थ्योरम के बारे में। माहिल नेरोडे थ्योरम जो है दो व्यक्तियों के नाम से मिलकर बनी है। पहली है जॉन माहिल, दूसरा है अनिल नेरोडे। इन दोनों ने मिलकर यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में 1958 में एक थ्योरम प्रपोज की थी which provides the necessary and sufficient condition for language to be regular. Okay, किसी भी लैंग्वेज को रेगुलर होने के लिए उन्होंने नेसेसरी और सफिशिएंट कंडीशंस के बारे में इस थ्योरम के थ्रू बताया था। थ्योरम को आगे समझने से पहले हम एक कॉन्सेप्ट इक्विवेलेंस रिलेशन का जो है उसको समझ लेते हैं। कोई भी रिलेशन या फिर हम कह सकते हैं माहिल निरोडे रिलेशन जो है वो इक्विवेलेंस रिलेशन तभी होगा जब वह इन सफिशिएंट कंडीशंस को सेटिस्फाई करेगा। पहली रिफ्लेक्सिव, दूसरी सिमेट्रिक और तीसरी ट्रांजिटिव। कोई भी रिलेशन रिफ्लेक्सिव तभी होता है जब वह इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे, X R X, X is reflexive to X. यह आप Discrete mathematics में बहुत अच्छे से पढ़ चुके होंगे। दूसरा जो रिलेशन है वो है सिमेट्रिक, मीन्स अगर यहाँ पे एक्स आर वाई है तो उसका सिमेट्रिक वाई आर एक्स होगा। तीसरा ट्रांजिटिव, यदि कोई रिलेशन एक्स टू वाई है और दूसरा रिलेशन वाई टू जेड है तो ये relation by default Y to Z X to Z होंगे, जैसा कि लिखा है आपके सामने। ठीक, तो यहाँ पर इन इक्विवेलेंस रिलेशन को पढ़ने का कारण ये है कि माहिल्स नेरोडे ने अपने स्टेटमेंट में तीन कंडीशंस दी हैं। तीन कंडीशंस में से एक कंडीशन ये भी है। चलिए हम समझते हैं उसके स्टेटमेंट को। Myhill Nerode theorem. In this theorem, this theorem states that it will provide the theoretical background which allows to minimize the DFA and also proposed that language is regular if the following statements are equivalent. कौन कौन से स्टेटमेंट्स इक्विवेलेंट हो? पहला, लैंग्वेज L is regular. दूसरा, it's exist the Myhill Nerode relation. Myhill Nerode relation क्या है? वो रिलेशन जहां पे यह तीनों प्रॉपर्टीज एक साथ साइमल्टेनियसली एग्जिबिट हो, मींस रिफ्लेक्सिव हो, सिमेट्रिक हो और ट्रांजिटिव हो। इसका मतलब यह है कि जब तीनों प्रॉपर्टीज किसी कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे उस टाइम पर हम कह सकते हैं कि वो वहां पे इक्विवेलेंस रिलेशन अप्लाई हो रही है। और तीसरा जो स्टेटमेंट था वो ये था कि ये रिलेशन आर जो है फाइनाइट होना चाहिए। अगर ये फाइनाइट होगा तभी तो इसमें यहाँ पे डीएफए को मिनिमाइज कर पाएंगे, नहीं तो ये एनएफए फाइंड हो पाएगा यहाँ पे। ठीक, चलिए आगे बढ़ के इसका एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं। यहाँ पर मैं एक चीज और बता दूं, माहिल नेरोडे थ्योरम जो है इसका दूसरा नाम है table filling method, table filling method. Okay, इसका नाम ऐसा इसलिए रखा गया है क्योंकि बाय दिस मेथड हम with the help of this table filling method हम किसी डीएफए को मिनिमाइज कर सकते हैं। तो चलिए उस एग्जांपल को देखते हैं। मैंने आपके सामने एक डीएफए बना के रखा है, हमें इस डीएफए को मिनिमाइज करना है with the help of Myhill Nerode theorem. इसको मिनिमाइज करने के ऐसे कई तरीके हैं जिससे कि हम इसको मिनिमाइज कर सकते हैं, लेकिन माहिल नेरोडे थ्योरम क्या होती है उसके थ्रू हम इसको मिनिमाइज करेंगे। तो मिनिमाइज करने के लिए मैंने पहले से ही इसका ट्रांजिशन टेबल बना चुका हूं। अब हम, ठीक है, जब हम इसको टेबल फिलिंग मेथड के थ्रू सॉल्व करेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, जितने स्टेट्स हैं उनके अकॉर्डिंग हमें रोज और कॉलम को बनाना पड़ेगा। ठीक, मान लीजिए यहाँ पर पांच है, वैसे छह स्टेट्स हैं, लेकिन हम इस स्टेट को डिस्कार्ड करते हैं क्योंकि यह डेड स्टेट है या फिर अनरीचेबल स्टेट है। ओके, दूसरी चीज, अगर हम इसका टेबल डिजाइन करते हैं टेबल फिलिंग मेथड में, तो मान लीजिए ये हमने एक टेबल बनाया, इस टेबल को हम फिल ऐसा करेंगे Q naught, Q one, Q two, Q three, Q four. Okay, इस तरह से हमने इसके रोज बना दी। ये हो गया हमारा Q four three two one zero, Q three, Q two, Q one, Q zero, और फिर हमने इसको इस तरह से एग्जिबिट कर दिया। उसके बाद जितने भी हमारे अपर डायगोनल पोर्शन है इसको हम क्रॉस कर देंगे क्योंकि यहाँ पे हमें कुछ भी फिल नहीं करना है। ठीक, हम बात करेंगे लोअर डायगोनल की। तो चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। हमने सबसे पहले एक टेबल बना लिया, ठीक, उसके बाद हमने इन इस हमने Q5 को यहाँ से डिसेबल कर, वो कर दिया, बॉयकॉट। यहाँ से हम लेते हैं Q naught, Q naught, Q one, Q two, Q three, Q four. Similarly हम इसके नेम्स देखिए, नेमिंग आप अपने हिसाब से कैसे भी कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। कुछ वीडियोस में आप ऑलरेडी देख चुके हैं कि नेमिंग इसकी लेबलिंग अलग तरह से हुई है। यहाँ पर हम इस पैटर्न से कर रहे हैं ताकि हमें सॉल्व करने में कहीं दिक्कत ना हो। इतना सॉल्व करने के बाद <clears throat> हम जितने भी डायगोनल एलिमेंट्स हैं उनको क्रॉस पुट कर देंगे। ठीक, अब बाकी के जो सेल बचे, ये जो बाकी सेल बचे हैं, इन सेल में हमें क्रॉस पुट करना है और जिस सेल में फाइनली क्रॉस पुट नहीं होगा उस सेल्स की हेल्प से हम यहाँ पे स्टेट को मिनिमाइज करेंगे। ठीक, अब इन सेल्स में क्रॉस पुट करने के लिए कुछ कंडीशंस हैं, उस कंडीशन को ध्यान देना है। पहली कंडीशन ये है कि अगर आप किसी नॉन टर्मिनल या फिर आप कह लें अगर आप किसी नॉन फाइनल स्टेट का ट्रांजिशन किसी नॉन फाइनल स्टेट से कर रहे हैं तो वहां पर आपको ब्लैंक छोड़ना है।
सिमिलरली किसी फाइनल स्टेट का ट्रांजिशन आप किसी फाइनल स्टेट से कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आपको ब्लैंक छोड़ना है। इन दोनों केसेस में आपको ब्लैंक छोड़ना है। लेकिन अगर आप किसी फाइनल का ट्रांजिशन किसी नॉन फाइनल से कर रहे हैं या किसी नॉन फाइनल का ट्रांजिशन किसी फाइनल स्टेट से हो रहा है तो वहाँ पर आपको क्रॉस पुट करना है। इस बेसिक रूल को आप ध्यान रखें। अब इसको जब फिल करते हैं तो हमें इसमें कई इटरेटिव प्रोसेस के थ्रू गुजरना पड़ता है। तो ध्यान रखिएगा, मैं उसको जैसे जैसे वक्त आएगा बताते जाऊँगा। ठीक, सबसे पहले हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि कितनी फाइनल स्टेट्स है और कितनी नॉन फाइनल है। यहाँ पर हमें नॉन फाइनल स्टेट जो दिख रही है वो है हमारी Q Q naught, Q one, Q three and Q two और क्यू फाइव। क्यू फाइव तो हम पहले एलिमिनेट कर चुके हैं। ठीक, अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे आसान तरीका ये है कि आप नॉन फाइनल और फाइनल के बीच जहाँ क्रॉस पुट करना है पहले उस पर क्रॉस पुट कर दीजिए। तो चलिए हम देखते हैं, ये फाइनल स्टेट है। फाइनल स्टेट से फाइनल स्टेट से कहाँ रीच कर रहे हैं हम, Q1 पे रीच कर रहे हैं, Q2 पे रीच कर रहे हैं। मतलब Q4 से Q2 और Q1 पे हम क्रॉस पुट कर देते हैं। Q4 से Q2, Q4 से Q2 लिखे चाहे Q2 से Q4, बात बराबर है। हमें किसी भी तरह से उस तरह के सेल को क्रॉस करना है। यहाँ पे Q4 Q2 एग्जिबिट हो रहा है, इसलिए हमने इस सेल को क्रॉस कर दिया। ठीक, दूसरा Q4 Q2 के बाद Q4 और Q1 इसको भी करना है, तो Q4 Q1 इसको भी क्रॉस कर दिया। उसके साथ साथ Q3 से Q4 आ रहा है, Q3 से Q4 आ रहा है, इसको भी क्रॉस कर दिया। ठीक, चाहे तो हम इसको ग्रीन से कर देते हैं, ये क्रॉस, ये क्रॉस, ये क्रॉस। ठीक, उसके अलावा कुछ आ रहा है क्या यहाँ पे? नहीं। ये हो गया हमारा first step, step one done. Step two में हम इटरेट करेंगे। अब इटरेट करते वक्त हमें ये ध्यान देना है, अब इटरेट करते वक्त हमें इस ट्रांजिशन टेबल की हेल्प लेनी है। ठीक, और हर सेल को विजिट करते हुए चेक करना है कि उसके करस्पॉन्डिंग ट्रांजिशन पे क्रॉस तो नहीं है। कैसे, देखिए सबसे पहले यहाँ पे ब्लैंक सेल कौन सा दिया हमें, स्टेप टू की बात कर रहे हैं अब हम। स्टेप टू में सबसे पहले हमें ब्लैंक सेल किया दिया इसमें Q1 Q naught एक ब्लैंक सेल है, Q1 Q naught ये वाला हम इसकी बात कर रहे हैं, Q1 Q naught। ठीक है, इस ब्लैंक सेल के ट्रांजिशंस चेक कर लेते हैं। Q1 Q naught से A दिया तो क्या आ रहा है Q1, और B दिया तो क्या आ रहा है Q2।
अब ये चेक करिए कि क्या Q2, देखिए आप कैसा आया Q2, Q1 और Q0 पे देखा हमने, ये हमारा पोर्शन जो है ये Q1 है, ये हमारा Q2 है। अब Q1 और Q2 पे ये भी Q2 है, ये भी Q2 है, ये भी Q1 है, ये भी Q1 है। तो हमने चेक करा कि क्या Q1 और Q2 इनमें कहीं ये आपका Q2 पोर्शन क्रॉस है, ठीक है, लेकिन Q2 से Q2 नहीं है, सिर्फ Q2 है, तो इसलिए हम इसको डिस्कार्ड कर देंगे, ठीक। और Q1 से Q1 ही है, ठीक, तो ऑलरेडी यहाँ पे क्रॉस लगा हुआ है, लेकिन यहाँ से Q1 और Q0 में ऐसी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक। तो ये देखिए आप Q1 और Q0, Q1 से Q1 क्रॉस है, Q2 से Q2 क्रॉस है, तो यहाँ पर भी हम क्रॉस लिख देते हैं, पहली चीज, ठीक। तो अब हम चेक करेंगे इस वाले सेल को। इस सेल में क्या है, Q2 Q0। अब चेक करना है Q2 और Q0, Q2 and Q0। Q2 से 0 A दिया तो Q1 और Q0 से A दिया तो Q1, ठीक है। और Q2 और Q0 से B दिया तो वापस से, यहाँ पे कहीं हम कुछ कंफ्यूजन क्रिएट करी हमने, उसको मैं रिजॉल्व कर देता हूँ। पहला सेल था हमारा Q0 Q1, ठीक, तो हमने पहले ही सेल में गलती कर दी, इसलिए हमें यहाँ पे थोड़ा दिक्कत है। चलिए, पहला सेल क्या था, Q0 Q1, फिर से मैं रिपीट करता हूँ, Q0 और Q1, ये हमारा Q0 Q1 है। Q0 Q1 में पहला Q1 है और दूसरा Q2 एंड Q3, ठीक। हमें चेक करना है क्या Q2 और Q3, Q2 और Q3 ब्लैंक है या क्रॉस है, और Q1, Q1 तो ऑलरेडी Q1 से Q1, इस तरह के चेक बॉक्स पे हमें ध्यान नहीं देना है, ठीक, डायगोनल एलिमेंट्स पे ध्यान नहीं देना है, हमें ध्यान देना है इनमें जिनमें क्रॉस लगे हुए हैं डायगोनल एलिमेंट्स के अलावा। तो Q2 और Q3, क्या Q2 और Q3 ब्लैंक है या क्रॉस है? ब्लैंक है। अगर ये ब्लैंक है तो हमें यहाँ पर भी इसको ब्लैंक छोड़ना है, ठीक। Q2 पे आते हैं हम, Q2 पे क्या हो रहा है यहाँ पे, Q2 पे Q2 Q0 की बात करें हम, तो Q2 and Q naught के लिए Q2 और Q naught, यहाँ पे बात कर रहे हैं हम Q2 and Q naught के लिए, तो ये आ गया Q1 और यहाँ पे आ गया Q2, ठीक। तो Q1 और Q2 यहाँ पर पूरा ब्लैंक है, तो इसलिए इसको फिर से हमने ब्लैंक छोड़ दिया, ठीक, कोई चेंजेस नहीं होंगे। फिर हम आते हैं इस वाले एलिमेंट पे, तो Q3 Q0 पे, Q3 and Q0, तो यहाँ पे चेक करिए कि Q3 और Q0, Q3 से A दिया तो Q1 पे और B दिया तो Q2 and Q4, Q2 and Q4 पे। हम चेक करते हैं क्या Q2 और Q4 या Q2 and Q4 यहाँ पे बीच में क्या है, इस वाले इसमें क्रॉस लगा हुआ है, है ना। जब इसमें क्रॉस लगा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी क्रॉस लगा देंगे Q3 और Q0 पे, तो हमने यहाँ क्रॉस लगा दिया। फिर हम आते हैं Q4 Q0 पे, Q0 और Q4 पे आते हैं, तो यहाँ पे जब चेक कर रहे हैं तो Q0 और Q4, ये 2 और 4, ये दोनों तो 2 हैं और ये Q1 है, तो क्या Q1 और Q2 पे कुछ यहाँ पे ट्रांजिशन है? नहीं है, तो इसको हमने यहाँ पर ब्लैंक छोड़ दिया, ठीक। अब हम आते हैं इटरेशन नंबर 2, सेकंड इटरेशन पे आते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं। इटरेशन 2 हो चुका है, इटरेशन 3 पे आते हैं। अब फिर से हम जो ब्लैंक वाले उन पे फोकस करते हैं कि क्या यहाँ और यहाँ पे कुछ बचे हुए थे उसको भी फोकस कर लेते हैं इटरेशन 1 पे कि Q2 और Q1 के बीच। It will take a time, but एक बार समझ में आ गया तो काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। Q2 and Q1, Q2 और Q1 पे देख लीजिए, यहाँ पे किसी तरह कोई क्रॉस है क्या, Q2 and Q1 पे, यहाँ 3 2 आ रहा है बी देने पे, Q2 Q3 और यहाँ पे Q1। क्या Q2 और Q3 के बीच Q3 and Q2 कुछ है क्या? नहीं है, ब्लैंक रहने दिया अपन ने, ठीक। उसके अलावा ये वाला सेल बचा, तो इस सेल में क्या है, Q1 Q3, इस सेल पे जब हमने चेक करा Q1 Q3 तो Q1 and Q3, तो Q3 4 जा रहा है, तो 3 4 पे यहाँ पे क्रॉस है, ठीक। जब यहाँ पे क्रॉस है तो हम यहाँ पर भी क्रॉस लगाएंगे Q3 Q4 पे, ठीक है, not in Q3 Q4, Q1 Q3, यहाँ पे अपन ने क्रॉस लगा दिया। उसके बाद हम इस वाले सेल पे आते हैं, ये सेल क्या है हमारा Q3 और Q2, या फिर आप लिख सकते हैं।
Q two and Q three. तो जब हम Q2 Q3 की बात करें, Q2 and Q3, तो ये टू फोर Q2 के फोर पे क्रॉस है, तो इस पर भी हमने यहाँ पे क्रॉस लगा दिया। ठीक, अब उसके बाद हम इटरेशन नंबर, पहला स्टेप पे हमने सब पे क्रॉस लगा दिया था डायरेक्टली, इटरेशन टू पे हमने अभी लगाया। अब हम करते हैं iteration number three. Iteration number three, इसमें क्या करेंगे, वापस से हम उसी मेथड से आते हैं, हम लेते हैं यहाँ से Q1 और Q0। यहाँ से जब हमने A पास किया Q1 Q0 से, तो यहाँ पे आपके पास दो चीज़ें आ रही हैं, एक आ रहा है Q1 और B देने पे आ रहा है Q2 और Q3। अब यहाँ पे चेक करिए Q2 और Q3 पे क्या आपने क्रॉस लगाया है, Q3 और Q2, यस क्रॉस लगा है, तो हम भी Q1 Q0 पे क्रॉस लगा देते हैं। उसके बाद Q2 Q4 पे आते हैं, सॉरी Q2 एंड Q0 पे आते हैं। ठीक, तो Q2 एंड Q0 पे जब आए तो हमने जब A दिया Q2 एंड Q0 पे, ठीक है, तो यहाँ पे आ रहा है Q1 और Q2, तो Q1 मतलब Q1 का Q1 क्रॉस डायगोनल आ रहा है और Q2 का Q2 डायगोनल आ रहा है, तो इसको हमने छोड़ दिया। डायगोनल एलिमेंट्स जब सिंगल डायगोनल आते हैं, सिंगल एलिमेंट्स आते हैं, तो उस पर हमें क्रॉस नहीं लगाना है। ठीक, उसके बाद थर्ड एलिमेंट क्या है हमारे पास, Q4 Q0, तो Q4 Q0 के लिए फिर चेक कर लेते हैं हम, Q4 एंड Q0, ये Q2 Q2 आ रहा है एंड Q1 Q1 आ रहा है, तो इसको फिर हमने यहाँ पे लेफ्ट कर दिया। अब हम आते हैं इस वाले स्टेट पे, यहाँ पे क्या है आपका Q2 एंड Q1, तो जब आपने पुट किया Q2 एंड Q1, तो Q2 Q1 के लिए जब चेक किया तो 2 और 3 Q2 एंड Q3 क्रॉस है, तो यहाँ भी आपने इसको क्रॉस लगा दिया। ठीक है, इसी तरह से अब एक बार और इटरेशन किया अपन ने और फिर चेक किया Q2 को और Q4 को। जब Q2 को चेक किया तो Q2 के लिए क्या एलिमेंट है, Q2 एंड Q0। Q2 Q0 पे क्या मिल रहा है हमें, Q2 ये है हमारा, Q0 है यहाँ पे, तो A देने पे Q1 है और B देने पर Q2 आ रहा है, तो इसको हमने ब्लैंक छोड़ दिया। फिर अगला है हमारे पास Q4 Q0, ठीक है, तो Q0 Q4 क्या आ रहा है हमारे पास, Q0 Q4 आ रहा है, Q0 Q4, यहाँ पे 2 एंड 2 आ रहा है। ठीक है, यहाँ पे क्या हमने सही भरा है इस फॉर्म को, एक बार चेक कर लेते हैं कि Q4 से B दिया तो Q2 पे गए और Q0 से क्यू नॉट से बी दिया तो भी Q2 पे गए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा Q1 Q2 फिर से आ गया। तो जब ये फिर से आया हमारा तो यहाँ पे भी हमने क्रॉस कर दिया। क्यों? क्योंकि अब हमारा फाइनल नॉन फाइनल के बीच फिर से ट्रांजिशन हो रहा है, तो इसको भी हमने क्रॉस कर दिया। जब इसे क्रॉस कर दिया तो अब बचा क्या हमारे पास, Q2 Q नॉट। तो Q2 और Q नॉट फिर से चेक किया, क्या इनके बीच कुछ ट्रांजिशन एस्टेब्लिश हो रहे हैं? नहीं हो रहे, ठीक है। तो हमने उसको ब्लैंक छोड़ दिया। जब कुछ नहीं हो रहा तो हमने इसको पुट कर दिया इक्वेशन से, इक्वल टू वाला मार्क्स से, ठीक। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो डीएफए है उस डीएफए से हमें Q2 स्टेट को एलिमिनेट करना है। तो जब हम Q2 स्टेट को एलिमिनेट करेंगे तो हमारा जो ट्रांजिशन डायग्राम है वो किस तरह से बन जाएगा? हमारा ट्रांजिशन डायग्राम अगर Q2 से एलिमिनेट करेंगे तो वो कुछ इस प्रकार बनेगा कि हम पहले स्टेट्स में आ लेते हैं यहाँ पे चार स्टेट्स, क्योंकि पहले पाँच छः थी, छः में से या डिस्कार्ड हो गई, अब ये पांच है, पांच में से Q2 को हमें डिस्कार्ड करना है, तो अब बची चार स्टेट्स। तो हम यहाँ पे चार स्टेट्स बना लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, ठीक। और देखिए Q नॉट से Q2 पे जा रहा है, है ना, तो जहाँ Q2 पे जिस स्टेट से जा रहा है उसको हम कंबाइन कर देते हैं, Q नॉट से Q2, ये कर लिया हमने। अब यहाँ से जब हमने A ट्रांसफर किया तो A देने पे कहाँ पहुंच रहा है ये, Q1 पे, और B देने पर कहाँ पहुंच रहा है ये, B देने पर भी, B देने पर ये खुद पे पहुंच रहा है Q2 जो है। तो हमने यहाँ पे B देने पर सेल्फ लूप लगा दिया। इसके बाद अब हम बात करते हैं Q1 से। Q1 से A देने पर कहाँ जा रहे हैं, Q3 पर, तो हम इसको Q3 कर देते हैं। यहाँ से हमने A दिया और Q3 पे पहुंच गए। और Q1 से B देने पर कहाँ जा रहे हैं, Q1 से B देने पर, सॉरी Q1 से B देने पर हम Q3 पे जा रहे हैं, और Q1 से A देने पर Q1 खुद पे आ रहे हैं। अब हम बात करते हैं Q3 की। Q3 से B देने पर हम Q4 पे जा रहे हैं। Q4 ये हमारा और Q4 फाइनल स्टेट है, इसलिए हम इसको डबल सर्कल से कर देते हैं। ये आ गए B देने पर Q4 पे, और Q3 से A देने पर हम वापस से Q1 पे जा रहे हैं, ठीक है। अब Q4 से बात करें तो Q4 से A देने पर हम कहाँ जाएंगे, Q4 से जब हम A देते हैं तो जाते हैं Q1 पे। Q4 से A देने पर हम आ गए Q1 पे, और Q4 से B देने पर कहाँ जाएंगे, Q4 से B देने पर हम आएंगे Q4 से B देने पे Q2 पे, तो ये आ गए Q2 पे, ठीक। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमने एक स्टेट टेबल फिलिंग मेथड के थ्रू एक स्टेट को एलिमिनेट किया और इस डीएफए को हमने मिनिमाइज कर दिया। ठीक, so this is how the Myhill Nerode theorem is help to minimize the DFA. उम्मीद है आपको ये एग्जांपल समझ में आया होगा, नहीं आया होगा तो दोबारा से एक बार आप इस एग्जांपल को देखने की कोशिश कीजिएगा। आई एम श्योर कि आपको इस कॉन्सेप्ट समझ में आए। Thank you.